भगवान श्री कृष्ण का बाल स्वरूप हर किसी का मन मोह लेता है। ब्रजधाम ही नहीं, बल्कि देश के हर छोटे से छोटे कस्बे, बड़े से बड़े शहर में लड्डू गोपाल की सेवा की जाती है। कहा जाता है कि लड्डू गोपाल जी भी किसी विशेष तामझाम के नहीं, आपके प्रेम और आपके भाव के भूखे हैं। उनको जितना प्रेम, जितना भाव अर्पित किया जाता है, वह उतने आपके अपने होते हैं। लेकिन इस सब के बीच क्या आप ये जानते हैं कि श्री कृष्ण के लड्डू स्वरूप की छाती पर पैर का चिन्ह क्यों होता है? इसकी एक पौराणिक कथा है। इस कथा के अनुसार एक बार महर्षियों के बीच ब्रह्मा, विष्णु और महेश में श्रेष्ठता को लेकर चर्चा हो रही थी। जब इस चर्चा का कोई अंतिम परिणाम नहीं निकला तो ब्रह्मा जी के पुत्र महर्षि भृगु को इसकी ज़िम्मेदारी सौंपी गई। महर्षि भृगु सबसे पहले ब्रह्मा जी के पास गए। चूँकि महर्षि भृगु तीनों महादेवों की परीक्षा ले रहे थे, इसलिए ब्रह्मा जी के पास जाकर उन्होंने ना तो उन्हें प्रणाम किया और ना ही उनके सामने सिर झुकाया। ये देख ब्रह्मा जी क्रोधित हो गए, लेकिन महर्षि भृगु ने अपनी दिव्य शक्तियों से उनके क्रोध को दबा दिया। इसके बाद महर्षि भृगु कैलाश पर्वत गए। महर्षि भृगु को आता देख भगवान शिव प्रसन्न हो गए और उन्होंने अपने स्थान से उठकर उन्हें गले लगाना चाहा, लेकिन महर्षि भृगु ने महादेव का अभिनंदन स्वीकार नहीं किया। महर्षि भृगु ने कहा, आप पापियों को वरदान देते हैं, उनसे देवताओं पर संकट आ जाता है, इसलिए मैं आपका आलिंगन कभी नहीं करूँगा। ये सुनकर भगवान शिव भड़क उठे और उन्होंने अपना त्रिशूल उठा लिया। तब माता पार्वती के कहने पर शिवजी शांत हुए। शिव और ब्रह्मा की परीक्षा लेने के बाद भृगु मुनि बैकुंठ लोक पहुँचे, जहाँ भगवान विष्णु विश्राम कर रहे थे। महर्षि भृगु ने वहाँ जाते ही विष्णु की छाती पर पांव रख दिया। विष्णु जी उठे और उन्होंने महर्षि भृगु को प्रणाम करते हुए कहा, हे महर्षि, आपके पांव पर कहीं चोट तो नहीं लगी है? इन चरणों का स्पर्श तो तीर्थ धामों को पवित्र करने वाला है। आपके कोमल चरणों के स्पर्श से आज मैं धन्य हो गया हूँ। यह सुनकर महर्षि भृगु की आंखों में आंसू छलक उठे। भृगु ऋषि मुनियों के पास पहुंचे और उन्होंने शिव, ब्रह्मा और विष्णु की पूरी कहानी सुनाई। तब सभी ने माना कि भगवान विष्णु त्रिदेवों में सर्वश्रेष्ठ है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान विष्णु के पूर्ण अवतार लड्डू गोपाल की छाती पर भृगु के चरण का चिन्ह छपा है। तो ये कहानी थी लड्डू गोपाल के छाती पर पैर के निशान होने का। लड्डू गोपाल से जुड़ी ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और video पसंद आया हो तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मेरे चैनल पर आने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राधे।